नमस्कार, मैं हूं अनीता और आप देख रहे हैं मैं भी भारत का न्यूज बुलेटिन आदिवासी डेली। आज के बुलेटिन में आपको दिखाएंगे महाराष्ट्र में मानव तस्करी की बड़ी खबर। अनुसूचित जनजाति आयोग ने आला अधिकारियों के खिलाफ जारी किया गिरफ्तारी वारंट। मध्य प्रदेश में 4000 आदिवासियों ने कलेक्ट्रेट पर किया प्रदर्शन। महाराष्ट्र के 4 जिलों में लग रही हैं आदिवासियों के लिए स्वास्थ्य कैंप। MBB POLL में जानेंगे आदिवासी कल्याण के नाम पर सरकार के दावों की सच्चाई। तो शुरुआत करते हैं हेडलाइंस के साथ। राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग ने महाराष्ट्र के 4 आला अधिकारियों के खिलाफ जारी किया गिरफ्तारी वारंट। मानव तस्करी के मामले पर लिया संज्ञान। मध्य प्रदेश के बुरहानपुर में 4000 आदिवासियों ने किया कलेक्ट्रेट का घेराव, वन अधिकार मामलों पर सौंपा ज्ञापन। महाराष्ट्र में माओवाद प्रभावित इलाकों में आदिवासियों के लिए लगे स्वास्थ्य कैंप, 4 जिलों के 18 गांवों को करेंगे कवर। MBB POLL में आदिवासी इलाकों में सरकारी दावों की सच्चाई पर चर्चा। और अब खबरें विस्तार से। बुलेटिन की शुरुआत करते हैं बड़ी खबर से, और खबर है महाराष्ट्र से। राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग यानी एनसीएसटी ने नासिक और अहमदनगर के डीएम और एसपी के खिलाफ गिरफ्तारी वारंट जारी किया है। आयोग ने आदिवासी बच्चों की तस्करी से जुड़े एक मामले में पेश नहीं होने पर इन अधिकारियों के खिलाफ गिरफ्तारी वारंट जारी किया। आयोग ने सोमवार को महाराष्ट्र के पुलिस महानिदेशक रजनीश सेठ को चारों अधिकारियों को गिरफ्तार कर 1 फरवरी तक आयोग के सामने पेश करने का आदेश दिया। दरअसल पिछले साल सितंबर में नासिक के इगतपुरी तालुका के उभाड़े गांव के 8 आदिवासी बच्चे लापता हो गए थे और 10 साल की एक बच्ची की मौत हो गई थी, जिसके बाद ये खबर सुर्खियों में आ गई थी। खबरों के मुताबिक कातकरी समुदाय के गरीब माता-पिता ने पैसों के लिए इन बच्चों को अहमदनगर में बंधुआ मजदूर के तौर पर काम करने के लिए गिरवी रखा था। इन बच्चों को भेड़ चराने वाले अपने साथ ले जाते थे। माँ-बाप के कहने पर दलाल इन बच्चों को भेड़ और बकरी मालिकों तक पहुंचाते थे। इसके बदले में बच्चों के घर वालों को कुछ पैसे और दलालों को कमीशन मिलता था। इस खबर के मीडिया में आने के बाद आयोग ने इस पर स्वयं संज्ञान लिया था। आयोग का दावा है कि पुलिस ने किसी भी मामले में प्राथमिकी दर्ज नहीं की। आपको बता दें, नासिक के इगतपुरी तालुका में उभाड़े गांव में कातकरी समाज के 26 आदिवासी परिवार रहते हैं। आदिवासी कल्याण के लिए सरकार द्वारा घोषित कई योजनाओं के बावजूद ये समुदाय बिना किसी मदद के अत्यधिक गरीबी में जी रहा है।
और अब महाराष्ट्र से चलते हैं मध्य प्रदेश। प्रदेश के बुरहानपुर में वन अधिकारों के लिए हजारों आदिवासी सड़क पर उतर आए। मंगलवार को इन आदिवासियों ने कलेक्ट्रेट का घेराव किया। जागृत आदिवासी दलित संगठन के नेतृत्व में बुरहानपुर जिले के 4000 आदिवासियों ने अवैध वन कटाई और वनाधिकार के लंबित मामलों के निराकरण नहीं होने के विरोध में कलेक्ट्रेट पर प्रदर्शन किया, जिसके बाद अवैध कटाई रोकने, वन अधिकार के क्रियान्वयन और शिक्षा और बिजली के मुद्दों पर मुख्यमंत्री के नाम ज्ञापन भी सौंपा गया। ज्ञापन में अवैध कटाई में कथित तौर पर लोगों को उकसाने वाले नाकेदारों और पुलिसकर्मियों की जांच करने की भी मांग की गई। आदिवासियों का कहना है कि वन विभाग के कर्मचारी ही अवैध वन कटाई करवा रहे हैं और फिर आदिवासियों को आरोपी बनाकर जेल भेज रहे हैं। आदिवासियों का आरोप है कि दस हजार से ज्यादा वन अधिकार के मामले लंबित हैं। वहीं मध्य प्रदेश सरकार मूलभूत जरूरतों को पूरा करने के बजाय जंगलों को निजी हाथों में बेचने के लिए कानून पास कर रही है। आदिवासी जागृत संगठन की माधुरी बेन ने आरोप लगाए कि पिछले पंद्रह साल से वनाधिकार कानून पेटी में बंद करके रखा गया है, वो पेटी कब खुलेगी? रामजी का वनवास चौदह साल में खत्म हो गया था, लेकिन वनाधिकार कानून का वनवास अभी भी चालू है। इस खबर पर बात करने के लिए हमारे साथ जुड़ रहे हैं बुरहानपुर से अंतराम आवासे। अंतराम जी, कल आपने बुरहानपुर में बड़ा प्रदर्शन किया था।
जी।
इस प्रदर्शन में आप लोग वन अधिकार कानून की बात कर रहे थे, तो क्या अभी भी वहां पर वन अधिकार के तहत दावे पत्र पेंडिंग है?
जी। जो हमारा जो अ, जो संघर्ष जो चल रहा है वन अधिकार को लेकर, क्योंकि हम यहाँ पर काफी समय से संघर्ष कर रहे हैं और हम समय समय पर संघर्ष करते आ रहे हैं, क्योंकि शासन प्रशासन बिल्कुल भी वन अधिकार को जमीनी स्तर पर लागू नहीं कर रहे हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं सरकार की जो मंशा है वो कंपनियों को जंगल बेचना, कंपनियों को टाइगर के नाम पर या कहीं डैम के नाम पर ऐसे कहीं कोई भी अन्य योजनाओं में जंगल को खत्म किया जा रहा है। और जहां आदिवासी जो अपने हक अधिकार जीवन यापन के लिए जो दस एकड़ का अधिकार पत्र मांग रहे हैं, वहां पर आए दिन उन्हें बंधक बनाकर मारा जाता है, पीटा जाता है। और उनके जो वन अधिकार अधिनियम कानून जो आज से चौदह साल तक, चौदह साल हो गए लगभग लागू हुए, पर आज भी उसको जमीनी स्तर पर नहीं उतारा जा रहा है। इसलिए हम आए दिन मतलब हमेशा हम, हमारे साथ में ये ऐसी घटनाएं होती रहती है और हम हमेशा इस चीजों को लेकर शासन प्रशासन को अवगत कराते रहते हैं। और संघर्ष हमारा हमेशा यही है कि वन अधिकार अधिनियम को जमीनी स्तर पर लागू किया जाए और जैसे कि तेरह दिसंबर 2005 के पूर्व साक्ष्य दस्तावेज जो भी है उनके सत्यापन कर उनको पट्टा दिया जाए, पर उस तरह से यहाँ पर नहीं हो रहा है। शासन प्रशासन के तरफ से हमेशा जो सत्यापन प्रक्रिया होनी चाहिए उसको अपने ऑफिस में बैठकर अपने मनमाने तरीके से वो खारिज कर देते हैं फर्जी तरह से। और अभी वर्तमान की स्थिति यह है कि ग्राम सभा कहीं जगह हमने ग्राम सभा है जो जैसे कि वन अधिकार में ग्राम सभा पचास परसेंट अनिवार्य है, पर ऐसा बिल्कुल नहीं किया गया और फर्जी तरीके से ग्राम सभा कर दावेदारों को खारिज कर दिया गया।
अंतराम जी, ये बताइए कि इस तरह के कितने लोग हैं जिन्होंने वन अधिकार के तहत जमीन का पट्टा मांगा है, लेकिन उनको अभी तक ये पट्टा हासिल नहीं हुआ है?
ये जो हमें कहीं ना कहीं नजर आ रहा है इसमें, क्योंकि सरकार की जो मंशा है, प्रशासन की जो मंशा है, वो कहीं ना कहीं आदिवासियों को वंचित रख कर और कहीं ना कहीं कंपनियों को और कहीं उद्योगपतियों को जंगल बेचने की मंशा हमें सरकार की नजर आती है। क्योंकि कानून का कहीं भी पूरे जिले में, हमारे जिले में या कह लीजिए कि मध्य प्रदेश में कहीं भी वन अधिकार अधिनियम का पूरी तरह से क्रियान्वयन नहीं किया जा रहा है। तो हमें तो यही समझ में आता है कि सरकार आदिवासियों को मतलब कभी भी उजाड़ कर कभी भी उनकी जमीन हथियाना चाहती है। और जैसे कि अभी वन अधिकार कानून में वो जो 2022 में संशोधन करके बिना ग्राम सभा के आ, किसी भी कंपनियों को दिया जाएगा, तो एक तरह से मतलब ये सरकार की मंशा नजर आती है कि कहीं ना कहीं आदिवासियों के अपने जल जंगल जमीन से वंचित कर कंपनी और को जंगल बेचने का मंशा दिखती है हमें।
कितने ऐसे लोग हैं जिन्होंने पट्टा मांगा है लेकिन उनको अभी तक ये नहीं मिला है?
जी, ये जो हमारा सिर्फ बुरहानपुर जिले का है, दस हजार मैक्सिमम जो ऑनलाइन अपना अभी दावा जो है ऑनलाइन किया गया है, उसमें अभी तीन सौ पचहत्तर के आसपास जो उनका निराकरण हुआ है और बाकी जो दावे हैं वो उपखंड स्तर में समिति में लंबित है और कुछ दावे वन अधिकार समिति में ऐसे ही पड़े हैं। और जो सिस्टम से चलना चाहिए, जैसे कि हमने एसडीएम को कई बार कह चुके हैं, एससी ट्राइबल को हमें हमने कई बार कहा, कलेक्टर जी से भी कहा कि आप जो सत्यापन प्रक्रिया है उसे जमीनी स्तर पर लागू कीजिए, पर ये कभी अभी तक हो नहीं रहा। हम काफी बार आंदोलन कर चुके हैं, हम काफी बार इन सरकार को, अधिकारियों को अवगत करा चुके हैं, पर ये पूरा प्रशासन हमारा भी फर्जी साबित हुआ है। और कोई भी जो कानून, जैसे कि कानूनी जो प्रक्रिया होनी चाहिए थी, उससे हमारा कल सवाल जवाब भी रहा अधिकारियों से, पर जो हमारे सवाल थे उन सवालों का प्रशासन के पास कोई जवाब नहीं था।
अंतराम जी, मध्य प्रदेश सरकार लगातार दावा करती रही है कि वो आदिवासी कल्याण के लिए काम कर रही है। पेसा कानून का भी प्रदेश में खूब प्रचार हो रहा है, लेकिन वहीं दूसरी तरफ आप लोग बैनर लेकर, झंडे लेकर सड़क पर उतर गए हैं। ये बात कुछ समझ नहीं आई।
ये जो आप बोल रहे हैं कि सरकार की जो बात है, अभी वो एक उदाहरण है कि हमेशा चुनावी जुमला दिखता है अपने को, क्योंकि जब भी इनको कुछ दिक्कत आती है तो ये कि हम आदिवासियों के लिए ये कर रहे हैं, ये कानून लागू कर रहे हैं, वो कानून लागू कर रहे हैं करके ये कह देते हैं। पर आज भी पंद्रह साल होने को आए हैं, फिर भी अभी तक के दस हजार दावे जो पेंडिंग में पड़े हुए हैं और उनकी जांचें नहीं हो रही जमीनी स्तर पर, और जो विभाग है उन विभागों को इसके बारे में कोई भी जानकारी नहीं है। तो वहां से समझ में आता है कि सरकार सिर्फ वोट बैंक की राजनीति कर रही है और आदिवासियों को उसके हक अधिकार का हक अधिकार देना नहीं चाहते। और जैसे पेशा कानून का जो बोल रहे हैं, पेशा कानून आज सत्ताईस साल लगभग हो गए हैं, सत्ताईस साल से लागू है, पर आज तक उसका कहीं भी जमीनी स्तर पर उसका जो ग्राम सभा के अधीन होना चाहिए पर वो चीजें नहीं हो रही। कहीं फर्जी ग्राम सभाएं हो रही है, दो चार लोग बैठ जाते हैं, उपखंड स्तरीय समिति में बैठ जाते हैं और फॉरेस्ट विभाग अपने मनमानी तरह से मौके पर काबिज नहीं है, साक्ष्य दस्तावेज नहीं है, इस तरह का झूठा कुछ भी टिप लिख कर खारिज कर दिया जा रहा है। ग्राम सभा का हमें कहीं भी ऐसा नहीं लग रहा है कि ग्राम सभा जैसे कि ग्राम सभा के अधीन होगा, ग्राम सभा जो कहेगा वो होगा, पर हमें कहीं ना कहीं बिल्कुल भी ये नजर नहीं आ रहा है कि जो ग्राम सभा और गांव के लोगों की जो मांग है वो कहीं भी पूरी नहीं होती दिख रही है। और सरकार कहीं वो कह रहे हैं कि हम ये योजनाएं लागू कर रहे हैं, ये कानून लागू कर रहे हैं, पर आज भी कहीं ना कहीं आदिवासी समाज गुजरात, महाराष्ट्र, उड़ीसा, कर्नाटक जैसे जाने के लिए मजबूर हो रहा है ये रोजगार ना होने के वजह से।
और अब मध्य प्रदेश से चलते हैं महाराष्ट्र। महाराष्ट्र में माओवाद प्रभावित इलाकों में आदिवासियों के स्वास्थ्य की जांच के लिए कैंप लगाए जा रहे हैं। सरकार के आदिवासी विभाग की ब्लॉसम परियोजना का पहला चरण पूरा होने वाला है। ब्लॉसम परियोजना के तहत स्तन कैंसर, यकृत रोग, ऑस्टियोपोरोसिस, सिकल सेल, यौन संचारित रोग, मौखिक कैंसर और कुपोषण के लिए शिविर लगाए जाएंगे। बता दें, इस परियोजना के तहत इन बीमारियों की जांच और निगरानी के लिए राज्य के चार जिलों में पचासी प्रतिशत जनजातीय आबादी वाले 18 गांवों को कवर किया जाएगा। पिछले साल सितंबर में नागपुर से शुरू हुई ये परियोजना गढ़चिरौली के अलावा गोंदिया और भंडारा में आदिवासी समुदायों तक पहुंची है। परियोजना के लिए अतिरिक्त आयुक्त रविंद्र ठाकरे और आदिवासी विभाग द्वारा सात दूरदराज के गांवों की पहचान की गई है। इस परियोजना में स्थानीय जीएमसी डेंटल कॉलेज, जन स्वास्थ्य विभाग, आदिवासी विभाग के साथ गोंडवाना विश्वविद्यालय ने आदिवासी स्वास्थ्य का आकलन करने और एक समग्र रिपोर्ट बनाने के लिए हाथ मिलाया है।
अपने दूसरे सेगमेंट MBB POLL में आज हमने मैं भी भारत के यूट्यूब चैनल पर एक सवाल किया था। वो सवाल था, सरकार का दावा है कि 2014 के बाद आदिवासी विकास के लिए बजट बढ़ाकर अट्ठासी हजार करोड़ कर दिया गया है। क्या आदिवासी इलाकों में जमीन पर यह दावा सही नजर आता है? इस सवाल के जवाब में हमने आपको पांच ऑप्शन दिए थे। इसमें सबसे ज्यादा यानी इक्यावन प्रतिशत लोगों के मुताबिक आदिवासी इलाकों में हालात जस के तस हैं, जबकि तेईस प्रतिशत लोगों के मुताबिक हालात पहले से ज्यादा खराब हुए हैं। वहीं तेरह प्रतिशत लोगों ने माना कि इन इलाकों में तेजी से विकास हो रहा है। दस प्रतिशत लोगों ने माना कि हालात थोड़े से बदले हैं, जबकि तीन प्रतिशत लोगों ने पता नहीं का ऑप्शन चुना। लेकिन हमने ये सवाल क्यों पूछा था? पीआईबी ने मंगलवार को आदिवासी विकास से जुड़ा एक ट्वीट किया। इस ट्वीट में सरकार का दावा है कि 2014 से पहले आदिवासी इलाकों और समुदायों के विकास के लिए मात्र इक्कीस हजार करोड़ रुपए खर्च किए जाते थे, लेकिन साल 2014 के बाद ये खर्च चार गुना से ज्यादा बढ़ाया गया है। यानी अब मोदी सरकार आदिवासी विकास के लिए अट्ठासी हजार करोड़ रुपए खर्च कर रही है। इतना ही नहीं, सरकार ने दावा किया है कि 2014 से पहले देश में सिर्फ 100 एकलव्य मॉडल रेजिडेंशियल स्कूल होते थे, लेकिन अब इनकी संख्या 500 पहुंच रही है। इसके अलावा आदिवासियों से वन उत्पाद खरीदने के लिए कम से कम पचास हजार वन धन केंद्र स्थापित किए गए हैं। वहीं आदिवासी छात्रों को दी जाने वाली अलग-अलग स्कॉलरशिप भी दोगुनी हो गई है। सरकार ने आदिवासी विकास के जो दावे किए हैं, अगर उनकी एक-एक कर पड़ताल की जाए तो पता चलता है कि इन दावों और सच्चाई में काफी फर्क है। पहली बात तो ये कि एकलव्य स्कूलों की शुरुआत साल उन्नीस सौ सत्तानवे अट्ठानवे में की गई थी, यानी करीब चौदह सालों में देश भर के आदिवासी इलाकों में सौ एकलव्य आदिवासी मॉडल रेजिडेंशियल स्कूल खोले गए थे। 2018 में मोदी सरकार ने ऐलान किया था कि साल 2022 तक कम से कम चार सौ बावन नए एकलव्य स्कूल स्थापित कर दिए जाएंगे, लेकिन सच्चाई ये है कि इन चार सौ बावन नए स्कूलों की स्थापना तो दूर की बात है, इनमें से 332 स्कूलों के भवन का निर्माण का काम भी शुरू नहीं हुआ है। वहीं स्कॉलरशिप की बात करें तो संसदीय स्थायी समिति ने जब साल 2020-21, 2021-22 और 2022-23 के लिए प्री मैट्रिक स्कॉलरशिप के आंकड़े देखे तो पाया कि इन आंकड़ों में कोई खास फर्क नहीं है। यानी पिछले दो साल और अगले एक साल के टारगेट को देखा जाए तो प्री मैट्रिक की स्कॉलरशिप की संख्या लगभग वही रखी गई है।
आदिवासी मंत्रालय के बजट आवंटन को देखा जाए तो पता चलता है कि उसके बजट में लगातार कटौती की गई है। साल 2020-21 के बजट में आदिवासी मंत्रालय के लिए सात हजार तीन सौ पचपन दशमलव सात छह करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया था, लेकिन रिवाइज्ड एस्टिमेट स्टेज पर इसे घटाकर पाँच हजार चार सौ बहत्तर दशमलव पाँच शून्य करोड़ कर दिया गया। यानी कि मंत्रालय के लिए आवंटित धन में 2000 करोड़ रुपए की कटौती की गई थी। उसी तरह से साल 2021-22 के बजट में भी कटौती की गई थी और बजट में आवंटित सात हजार चार सौ चौरासी दशमलव शून्य सात करोड़ रुपए को घटाकर छह हजार एक सौ छब्बीस दशमलव चार छह करोड़ कर दिया गया। पिछले बजट में यानी 2022-23 में भी वित्त मंत्रालय ने आदिवासी मामलों के मंत्रालय के बजट में काफी बड़ी कटौती की थी। आदिवासी मंत्रालय ने तेरह हजार दो सौ आठ दशमलव पाँच दो करोड़ रुपए का प्रोजेक्शन दिया था, लेकिन उसे मात्र आठ हजार चार सौ छह दशमलव नौ दो करोड़ रुपए ही आवंटित किए गए थे। अपने तीसरे और आखिरी सेगमेंट अस्मिता और अधिकार में आज आपको बताएंगे आदिवासी योद्धाओं के बारे में। कल देश में गणतंत्र दिवस मनाया जाएगा, उससे पहले आज हम आपको बताएंगे ऐसे आदिवासी योद्धाओं के बारे में जिन्होंने देश की आज़ादी और स्वतंत्रता आंदोलन में बड़ी भूमिका निभाई थी। शुरुआत करते हैं तिलका मांझी से। बिहार के वीर तिलका मांझी ने न केवल अंग्रेजों के विरुद्ध लड़ाई लड़ी, बल्कि उनकी नाक में दम कर दिया था। 1770 में बंगाल में भीषण सूखा पड़ा, जिसके बाद मांझी ने भागलपुर में रखा कंपनी का खजाना लूट लिया। तिलका ने आदिवासियों को धनुष और तीर के उपयोग में प्रशिक्षित कर एक सेना का गठन किया और सत्रह सौ चौरासी में इस सेना ने अंग्रेजों के भागलपुर मुख्यालय पर हमला कर दिया। सत्रह सौ पिचासी में इस वीर को फांसी दे दी गई। झारखंड में 1855 में भोगनाडीह गांव के Sidhu-Kanhu की अगुवाई में झारखंड के आदिवासियों ने अंग्रेजों के खिलाफ विद्रोह किया और 400 गांवों के 50,000 से ज्यादा लोगों ने पहुंचकर जंग का ऐलान कर दिया। अंग्रेजों ने Sidhu-Kanhu दोनों भाइयों को पकड़ लिया। 26 जुलाई 1855 को उन्हें फांसी दे दी गई। इन्हीं शहीदों की याद में हर साल पूरा देश हूल क्रांति दिवस मनाता है। बिरसा मुंडा एक युवा स्वतंत्र सेनानी और एक आदिवासी नेता थे। साल 1890 आते आते बिरसा मुंडा आदिवासियों के शोषण के खिलाफ लड़ने वाले एक चैंपियन के तौर पर स्थापित हो चुके थे। उस समय उनकी उम्र करीब 15 साल रही होगी। 25 साल की उम्र में उनकी मौत हो गई। लेकिन अपनी मौत से पहले बिरसा मुंडा ने आदिवासियों के लिए कई तरह के अधिकार हासिल कर लिए थे। बिरसा मुंडा के आंदोलन की वजह से ही अंग्रेजों को छोटा नागपुर टेनेंसी एक्ट लाना पड़ा।
लेकिन उनका असली काम आदिवासियों को शोषण से मुक्ति का रास्ता दिखाना था। उनकी जयंती को चिन्हित करने के लिए सरकार ने हर साल 15 नवंबर को जनजातीय गौरव दिवस के रूप में मनाने की घोषणा की है। मेघालय के पा तोगन संगमा आदिवासी गारो समुदाय के मुखिया थे, जिन्होंने अंग्रेजों के खिलाफ लड़ाई लड़ी। इनकी शहादत दिवस पर हर साल 12 दिसंबर को मेघालय में एक दिवसीय राजकीय सार्वजनिक अवकाश रखा जाता है। आंध्र प्रदेश के वीर Alluri Sitaram Raju ने प्रसिद्ध रंपा विद्रोह का नेतृत्व किया, जिसे मान्यम विद्रोह के रूप में भी जाना जाता है, जो आदिवासियों द्वारा 1922 से 1924 तक विशाखापत्तनम गोदावरी आदिवासी क्षेत्रों में अंग्रेजों के खिलाफ सशस्त्र प्रतिरोध था। ऐसा माना जाता है कि इसी दौरान उन्हें अंग्रेजों ने पकड़ लिया और मार डाला। और अब बात करते हैं पूर्वोत्तर भारत की जानी मानी महिला क्रांतिकारी रानी गाइदिन्ल्यू के बारे में। तेरह साल की उम्र में रानी गाइदिन्ल्यू ने अपने चचेरे भाई के साथ हेरा का आंदोलन से जुड़ने का फैसला किया, जो बाद में एक ब्रिटिश विरोधी राजनीतिक आंदोलन में बदल गया। उन्होंने नागाओं के कबीलों में एकता स्थापित करके अंग्रेजों के खिलाफ संयुक्त मोर्चा बनाने के लिए कदम उठाए। भारत सरकार ने रानी गाइदिन्ल्यू को उन्नीस सौ बयासी में पद्म भूषण से सम्मानित किया था। उन्हें नागालैंड की रानी लक्ष्मीबाई भी कहा जाता है। मैं भी भारत की टीम आज़ादी के इन आदिवासी नायकों और उन सभी लोगों को सिर झुकाकर याद करती है जिन्होंने देश की आज़ादी के लिए बलिदान दिया। और ये था आज का हमारा आदिवासी डेली बुलेटिन। अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं तो नीचे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर हमें मिस कॉल दें। इसके साथ ही अगर आप कोई सुझाव हमें भेजना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएं। इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और मैं भी भारत के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।